आज से कुछ दिन पहले मैंने कम्युनिटी पोस्ट डाला था और मैंने आपसे पूछा कि मुझे किन टॉपिक से वीडियोस बनाने चाहिए, और आप में से 70% ऑफ लोगों ने मुझे ये कहा कि मुझे WordPress से funnels कैसे बिल्ड करते हैं इस पे वीडियोस बनाने चाहिए। अब उससे पहले कि हम उस टॉपिक पे जाएं, मुझे लगता है कि आपको समझना चाहिए कि ClickFunnels एक्चुअली क्या करता है और आप जब funnels बिल्ड करते हो आपको क्या-क्या फीचर्स की नीड लगती है। अब अगर आप ऑनलाइन देखोगे तो आपको बहुत सारे लोग ये बोलेंगे कि यार ClickFunnels ही बेस्ट software है, आपको किसी भी तरीके के funnels बिल्ड करने आपको ClickFunnels लेना चाहिए। अब ClickFunnels जो है वो नो डाउट एक बहुत ही बढ़िया software है, पर बहुत सारे यूजेस ऐसे होते हैं, बहुत सारे funnels आपको शायद ऐसे बिल्ड करने पड़े जहाँ पे आपको ClickFunnels इतने कॉम्प्लेक्स software की नीड नहीं पड़ सकती है। तो एक सर्टन ग्रुप ऑफ पीपल है जिनके लिए वो software बेस्ट है, जिनको एक पर्टिकुलर सेट ऑफ फीचर्स चाहिए होते हैं। तो पहले हमें समझना पड़ेगा कि ClickFunnels क्या है, उसके बाद हम देखेंगे कि ClickFunnels के alternatives क्या है। तो वीडियो को एंड तक पक्का देखना, क्योंकि वीडियो के एंड तक आपको समझ में आ जाएगा कि ClickFunnels एक्चुअली आपके लिए एक सही चॉइस है भी या नहीं। तो इस वीडियो में मैं जो भी टूल्स की बात करूंगा वो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बात करूंगा। जो भी टूल्स मैं मेंशन करूंगा इस वीडियो में मैंने वो पर्सनली यूज किए हैं, और कुछ टूल्स ऐसे हैं जिनको मैं अभी तक अफोर्ड नहीं कर पाया हूँ, तो उन पे मैंने इतने सारे वीडियोस देखे हैं कि मुझे ऑलमोस्ट मालूम है कि उनमें क्या अच्छी चीज़ है और क्या खराब है। तो शायद आप ये बात मानोगे नहीं, पर सिर्फ लोगों के फनल स्टडी करने के लिए मैं उनके सारे प्रोडक्ट्स खरीदता हूँ। तो परसों ही मैंने ऑलमोस्ट 1500 से 2000 रुपये स्पेंड किए हैं दो या तीन अलग अलग फनल स्टडी करने के लिए। तो इस वीडियो में मैं जो भी बोलूँगा वो मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस और मेरे रिसर्च पे बेस्ड होगा। एक और बात मैं आपको वीडियो के एंड में दिखाऊंगा कि अगर आप जस्ट एक बिगनर हो, आपके पास कोई बजट नहीं है, आपको लिटरली जीरो रुपीज में अपना एक सेल्स फनल लॉन्च करना है, तो आपको कौन से कौन से software यूज करने चाहिए। और उसके बाद मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अगर आपके पास एक छोटा सा बजट है तो आप कौन से software यूज कर सकते हैं जो कि मैं पर्सनली खुद यूज करता हूँ। तो इस वीडियो के एंड तक आप एक प्रॉपर डिसीजन ले पाओगे कि आपको सच में ClickFunnels में इन्वेस्ट करने की नीड है भी या नहीं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मेरा नाम है Aashish Karia और आप देख रहे हैं Desi Marketer। तो दोस्तों आज के जो वीडियो है वो ClickFunnels alternatives या फिर WordPress funnels जो है उस सीरीज की फर्स्ट वीडियो होने वाली है। तो इस वीडियो में हम सारे टूल्स का ओवरव्यू देखेंगे कि ClickFunnels हमको क्या-क्या फीचर्स देता है और उसके alternatives क्या हैं, और फ्यूचर में हम उन सारे टूल्स को डिटेल्स में स्टडी करेंगे। अब एक बात आप ध्यान रखना, इनमें से बहुत सारे software जो हैं वो आपको मल्टीपल फीचर्स दे सकते हैं उनके हायर प्लान्स में, पर मैंने उनको उनके मोस्ट बेसिक प्लान्स में आपको जो फीचर्स मिलते हैं उसके हिसाब से मैंने उनको क्लासीफाई किया हुआ है। और एक बात, इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली affiliate marketing funnels जो है वो बिल्ड करने के लिए आपको क्या-क्या फीचर्स लगने वाले हैं उन पे हम मेनली फोकस करेंगे। तो अगर आपको ई कॉमर्स करना है या फिर खुद के कोई प्रोडक्ट्स या सर्विसेज सेल करने हैं तो आप मेरे को कमेंट्स में पूछ सकते हो, मैं आपको definitely one on one personally guide करूंगा। तो चलिए अब हम समझते हैं कि ClickFunnels एक्चुअली क्या है और आपको क्या-क्या फीचर्स मिलते हैं उसमें। अब इतना तो आप जानते ही हैं कि ClickFunnels जो है वो एक फनल बिल्डिंग software है, पर उन funnels में भी आपको एग्जैक्टली क्या-क्या चीज़ें मिलती है चलिए वो समझते हैं। तो अगर इनके पेज पे आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ClickFunnels जो है वो आपको एग्जैक्टली क्या क्या चीज़ें देता है। तो इनमें से बहुत सारी चीज़ें जो है उन्होंने ऐसे एक लिस्ट को बढ़ाने के लिए लिखी है, जैसे कि फॉर एग्जांपल फोटोशॉप हो गया, WordPress हो गया, ये सब आप एक्चुअली कभी ClickFunnels पे यूज़ नहीं कर सकते हो। पर आप में से इनको बहुत सारे फीचर्स जो है वो ClickFunnels में एक्चुअली यूज़ करने को मिलते हैं। तो चलिए हम समझते हैं कि इनमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं जो आप एक्चुअली ClickFunnels में यूज़ करते हो वो क्या क्या है। तो चलिए इस चार्ट से हम समझते हैं कि ClickFunnels क्या है। तो ClickFunnels जो है वो सबसे पहले एक लैंडिंग पेज बिल्डर है। तो लैंडिंग पेज बिल्डर आप ऐसे मान लो कि आपके फनल का हर एक इंडिविजुअल पेज जो है उसको बिल्ड करने का एक फीचर है। तो एक पेज बिल्डर बेसिकली क्या होता है, आप कोई भी पेज देख लो, उस पर आपको अगर एडिट करना है कि आपको हेडलाइन यहाँ पे चाहिए, आपको वीडियो यहाँ पे चाहिए, आपको बटन यहाँ पे डालना है, आपको टेक्स्ट यहाँ पे डालना है, आपको इमेजेस यहाँ पे डालनी है, तो वो सब आप जो भी एडिटिंग करते हो, ड्रैग करते हो, ड्रॉप करते हो, फॉर्मेटिंग करते हो, उन सब फीचर्स को हम बोलते हैं लैंडिंग पेज बिल्डर। तो ClickFunnels जो है वो सबसे पहले एक लैंडिंग पेज बिल्डर है। तो आपके funnels के जो हर एक इंडिविजुअल पेजेस होंगे उनको आप कैसे डिज़ाइन करना है, कहाँ पे टेक्स्ट चाहिए, कहाँ पे वीडियो चाहिए, वो सब एडिट करने के लिए हम लैंडिंग पेज बिल्डर यूज़ करते हैं। तो ClickFunnels का लैंडिंग पेज एडिटर जो है उसे कहते हैं एटिसन एडिटर। तो आप देख सकते हो ये उनके एटिसन एडिटर के फीचर्स यहाँ पे कुछ मेंशन किए हुए हैं। तो ये ड्रैग एंड ड्रॉप आप जो भी करते हो हर एक इंडिविजुअल पेजेस पे उसको बोलते हैं पेज एडिटर। तो हर पेज पे आपको सेक्शंस मिलते हैं, रोज मिलते हैं, कॉलम्स, एलिमेंट्स, उनका फॉर्मेट कैसे होता है, वो सब यूज़ कैसे होते हैं। आपको जो भी ड्रैग एंड ड्रॉप के फीचर्स होते हैं वो बेसिकली काउंट किए जाते हैं लैंडिंग पेज एडिटर में। तो अगर आपको इसके बारे में और डिटेल में जानना है तो आप मेरे ClickFunnels के hindi कोर्स में एनरोल कर सकते हो। मैंने वहाँ पे पूरा स्टेप बाय स्टेप एकदम बेसिक से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो ये था उनका लैंडिंग पेज बिल्डर। उसके बाद ClickFunnels जो है वो है एक शॉपिंग कार्ट। तो ये उनको काम आता है जो लोग अपने खुद के प्रोडक्ट सेल करते हैं। अब वो खुद के प्रोडक्ट्स डिजिटल प्रोडक्ट्स हो सकते हैं या फिर फिजिकल प्रोडक्ट्स हो सकते हैं। तो जो भी आप ClickFunnels में ऑर्डर्स प्रोसेस करते हो, पेमेंट्स कलेक्ट करते हो, वन टाइम ऑफर्स देते हो, अपसेल्स देते हो, डाउन सेल्स देते हो, या फिर ऑर्डर बम्प्स जो डालते हो, उन सब फीचर्स को काउंट करते हैं शॉपिंग कार्ट के फीचर्स में। तो आप जो भी ये चेकआउट फॉर्म्स देख रहे हो, पेमेंट इंटीग्रेशन देख रहे हो, ये सब काउंट होते हैं इनके शॉपिंग कार्ट के फीचर्स में। आपको इनके बारे में भी और डिटेल में जानना है, आप मेरे कोर्स में एनरोल कर सकते हो। मैंने ये सब ए टू जेड एक्सप्लेन किया हुआ है। अब नेक्स्ट चीज़ जो ClickFunnels है वो है ऑटो रिस्पॉन्डर या फिर ईमेल software. तो ClickFunnels के बेसिक प्लान में ये फीचर इंक्लूडेड नहीं है, पर अगर आप उनका हायर प्लान लेते हो जो कि टू नाइन्टी सेवन डॉलर्स का है, तो उसमें आपको इनका एक ऑटो रिस्पॉन्डर भी मिलता है। तो अगर आपको खुद की ईमेल सीक्वेंस लिखनी है या फिर ऑटो रिस्पॉन्डर सेट करना है या फिर खुद के ईमेल सेंड करने हैं, आप ClickFunnels के अंदर से ही सेंड कर सकते हो। अब बहुत सारे लोग ये प्लान में ये चीज़ यूज़ नहीं करते हैं क्योंकि इनके ईमेल फीचर्स जो हैं वो इतने अच्छे नहीं है, तो आपको एनीवेज एक external email auto responder use करना ही पड़ेगा। पर ClickFunnels आपको ये भी फीचर देता है। अब उसके बाद ClickFunnels जो है वो एक मेंबरशिप software प्रोग्राम। तो इसका मतलब क्या, अगर आप कोई भी अपने कोर्सेज सेल कर रहे हो या फिर डिजिटल प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, तो जहां आप अपने मेंबर्स को उन सब चीज़ों का एक्सेस देते हो, उस चीज़ को हम बोलते हैं मेंबरशिप एक्सेस एरिया। तो अपने सारे कोर्स में आपको मॉड्यूल्स बनाने हैं, उनके चैप्टर्स बनाने हैं, लेसन्स सारे कैसे बनाने हैं और किन किन मेंबर्स को किन चीज़ों का एक्सेस देना है, वो सब काउंट होते हैं इन मेंबरशिप software प्रोग्राम्स में। तो अगर आप अपने कोर्सेज या डिजिटल प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, आपको इनके मेंबरशिप फीचर्स की नीड लग सकती है। अब नेक्स्ट चीज़ जो ClickFunnels है वो है अफिलिएट मैनेजमेंट। अब बेसिकली नॉर्मल लोगों को ये ज़्यादा यूज़ नहीं आता है, ये मेनली जो खुद के प्रोडक्ट सेल करते हैं ये उनको यूज़ आता है। तो अफिलिएट मैनेजमेंट मतलब क्या, आप खुद के प्रोडक्ट्स के लिए अफिलिएट्स रिक्रूट कर रहे हो, यानी कि आपके प्रोडक्ट्स दूसरे लोग सेल करेंगे और आप उनको उन सेल के बदले कुछ तो कमीशन दोगे। तो आपके प्रोडक्ट सेल करने वाले लोग जो हैं वो आपके अफिलिएट्स हुए, उनका सारा मैनेजमेंट जो है वो ClickFunnels संभालता है। तो ये उनका जो अफिलिएट मैनेजमेंट फीचर है वो भी उनके बेसिक प्लान में इंक्लूडेड नहीं है, पर उनका जो हायर प्लान है टू नाइन्टी सेवन डॉलर्स वाला, ये उसमें आपको मिलता है। तो ये था उनका अफिलिएट मैनेजमेंट फीचर। अब नेक्स्ट जो है उनके स्प्लिट टेस्ट हो गया, वेबिनार हो गया, होस्टिंग हो गया, तो वो जो भी उन्होंने बाकी सारी चीज़ें अपने उस लिस्ट में मेंशन की थी वो सारे हम इनको अदर्स में काउंट करेंगे। तो ClickFunnels आपको ये सारी चीज़ें देता है, landing page builder, shopping cart, auto responder, membership, affiliate management और स्प्लिट टेस्ट, वेबिनार, होस्टिंग, इन सबको हम अदर्स में काउंट करेंगे। तो ये है ClickFunnels के सारे फीचर्स। तो आपके पास पहला ऑप्शन जो है वो है आप सीधा ClickFunnels ले लो और ये सारे ऑप्शंस उसमें यूज़ कर लो। पर बहुत बार ऐसा होता है लोगों को खुद के कस्टमाइजेशन ऐड करने होते हैं या फिर कोई कोई फीचर्स दूसरे सॉफ्टवेयर्स में अच्छे होते हैं, आपको शायद वो यूज़ करने पड़े, तो उन केसेस में आपको ClickFunnels के ऑल्टरनेटिव यूज़ करने पड़ेंगे। और बहुत बार ऐसे भी होता है, बहुत बार आपको इन सारे फीचर्स की नीड बिल्कुल लगने ही नहीं वाली है। आपको बेसिक एक लैंडिंग पेज बनाना होता है, ईमेल्स कलेक्ट करने होते हैं और आपको उन ईमेल्स के साथ एक टच में रहने के लिए ऑटो रिस्पॉन्डर सेट करना होता है। तो इन बेसिक चीज़ों के लिए हमको इतने फीचर्स की नीड है ही नहीं, तो हम क्यों अपने इतने पैसे वेस्ट करें ClickFunnels पे। तो बहुत बार जो बिगनर्स होते हैं उनके लिए ClickFunnels इतना हेल्पफुल शायद हो नहीं सकता है, और क्योंकि वो बिगनर्स हैं तो शायद उनका इतना बजट भी नहीं हो सकता है। तो ये थे ClickFunnels के सारे फीचर्स। अब अगर आप सिर्फ affiliate marketing कर रहे हो तो आपको इनमें से बहुत सारे फीचर्स की नीड लगने ही नहीं वाली है। आपको सिर्फ एक लैंडिंग पेज बिल्डर लगने वाला है, एक ईमेल ऑटो रिस्पॉन्डर लगने वाला है, और शायद अगर आप थोड़ी और एडवांस affiliate marketing कर रहे हो तो आपको मेंबरशिप प्लेटफॉर्म की एक नीड लगने वाली है। But shopping cart, affiliate management, webinar, इन सब की आपको शायद नीड नहीं लग सकती है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि इन सब के alternatives क्या क्या हैं। तो सबसे पहले जो है इसमें लैंडिंग पेज बिल्डर, तो इसमें जो आपके पास ऑप्शन है वो है थ्राइव आर्किटेक्ट, जो कि आपको थ्राइव थीम्स में इंक्लूडेड मिलता है। नेक्स्ट जो है एलिमेंटोर, ये भी एक WordPress प्लगइन है जो आप एक्चुअली फ्री में यूज़ कर सकते हो और इनका एक प्रीमियम वर्जन भी है। नेक्स्ट जो है वो है डीवी बिल्डर, तो ये भी एक WordPress प्लगइन है और इसकी खासियत ये है कि आपको इसके लिए सिर्फ वन टाइम फी के लिए आप अनलिमिटेड वेबसाइट्स के लिए लाइफ टाइम तक यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है Insta Pages, Lead Pages, MailerLite, Get Response, और कजाबी। अब आप ये सब चीज़ें अगर आप देखोगे तो इनमें से बहुत सारे जो हैं वो सेल्फ होस्टेड हैं और बहुत सारे जो हैं वो आपको WordPress पे बिल्ड करने पड़ेंगे। तो जैसे अगर आप मेलर लाइट, कजाबी, गेट रिस्पॉन्स ये सब यूज़ करते हो तो आपको अलग से होस्टिंग लेने की नीड नहीं पड़ेगी। आप उनके प्लेटफॉर्म पे ही सारे लैंडिंग पेजेस जो है वो बिल्ड कर सकते हो। पर अगर आप थ्राइव आर्किटेक्ट, एलिमेंटर या फिर डीवी यूज़ कर रहे हो तो आपको वो सारे WordPress पे बिल्ड करने पड़ेंगे। और अगर आप WordPress पे बिल्ड कर रहे हो आपको ऑब्वियसली एक होस्टिंग लेनी पड़ेगी। तो अगर मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स दूँ कि आप इन लैंडिंग पेज बिल्डर से कैसे कैसे पेजेस बिल्ड कर सकते हो, तो मैंने कुछ टेस्ट डिजाइन्स बनाई हुई है जिनको आप देख सकते हो। तो मैंने क्या किया था, जो वन फनल अवे का ओरिजिनल सेल्स पेज है उनको मैंने अपने WordPress से बिल्ड करने का ट्राई किया था। तो मैंने उनको थ्राइव थीम से बनाया हुआ है, डीवी पेज बिल्डर के साथ बनाया हुआ है और मैंने जो भी बाकी के affiliate marketing funnels है मैं सारे के सारे अब WordPress पे ही बनाता हूँ। तो अगर मैं आपको एग्जाम्पल के लिए दिखाऊँ तो ये वन फनल अवे का ओरिजिनल सेल्स पेज है, तो ये one funnel away dot com देख सकते हो, ये इनका ओरिजिनल पेज है और ये मैंने बनाया हुआ है WordPress पे। तो आप देख सकते हो एग्जैक्टली सेम बनाया हुआ है, आपको कुछ डिफरेंस मालूम भी नहीं पड़ेगा शायद कि ओरिजिनल कौन सा है और जो मैंने बनाया है वो कौन सा है। तो ये ओरिजिनल और ये मेरा जो मैंने अपने WordPress पे बनाया हुआ है, ये WordPress वाला और ये सेम उनका ओरिजिनल वाला। थोड़ा सा आपको शायद माइनर डिफरेंस दिख सकता है, बट उसको भी अगर आप प्रॉपरली एडिटिंग करो तो आप A to Z ditto same to same WordPress पे बिल्ड कर सकते हो। तो ये उनका ओरिजिनल वाला है और ये मेरा उनका सेम WordPress वाला है। तो आप देख सकते हो एग्जैक्टली सेम हम उस पर बिल्ड कर सकते हैं, ठीक है। और सिमिलरली मैंने same to same DV page builder के साथ भी एक बनाया हुआ है। तो आप यहाँ पर देख सकते हो ये मेरा जो है वो डीवी बिल्डर पे बिल्ड किया हुआ है। तो ये ओरिजिनल वाला इनका जो था और ये मेरा डीवी बिल्डर पे बिल्ड किया हुआ। तो ये मेनू थोड़ा कस्टम यहाँ पे आ गया है, बट आप इसको इग्नोर कीजिए। पर आप देखोगे आप ए टू जेड जैसा आप ClickFunnels में पेज बना सकते हो एग्जैक्टली सेम आप WordPress पे भी बिल्ड कर सकते हो। तो ये ओरिजिनल और ये WordPress. ये तो हो गए मेरे टेस्ट डिज़ाइंस जो कि मैंने दूसरे के देख के कॉपी से बनाए हुए हैं। अब आप मेरे कुछ खुद के फनल्स देख सकते हो जो कि मैं थ्राइव थीम से बिल्ड करता हूँ। तो ये जो मेरा है ClickFunnels hindi कोर्स का, ये जो लैंडिंग पेज है ये भी मैंने थ्राइव थीम से बनाया हुआ है। उसके बाद अगर आप देखें तो मेरा एक, एक और ये फनल है जो कि है वन फनल अवे, जिसको मैं प्रमोट करता हूँ, उसका ऑप्ट इन पेज है ये। तो ये भी सारा का सारा थ्राइव थीम्स पे बिल्ड किया हुआ है। तो जैसे ही आप यहाँ पे अपना नेम और ईमेल एड्रेस डालोगे, इस बटन पे क्लिक करोगे, आप जाओगे इस फनल के नेक्स्ट स्टेप पे जो कि मेरा ब्रिज पेज रहेगा। ये भी सारा A to Z Thrive theme से बिल्ड किया हुआ है। तो यहाँ पे हेडलाइन टेक्स्ट, यहाँ पे मेरा वीडियो, ये बटन, सारा का सारा मैंने WordPress पे थ्राइव थीम्स को यूज़ करके बिल्ड किया हुआ है। तो आप इस तरीके से इन ClickFunnels के लैंडिंग पेज alternatives को यूज़ करके अपने सारे फनल्स बिल्ड कर सकते हो। तो अगर आप affiliate marketing कर रहे हो, आपके लिए ये पेज बिल्डर्स काफ़ी हैं सारे फनल्स बिल्ड करने के लिए। तो अगर आपकी सिर्फ इतनी सी रिक्वायरमेंट है तो मुझे लगता नहीं शायद आपको ClickFunnels में इतने सारे पैसे इन्वेस्ट करने चाहिए। तो चलिए अब हम आगे देखते हैं कि ClickFunnels के दूसरे जो फीचर्स हैं उसके alternatives क्या है। तो हमने लैंडिंग पेज के सारे एग्जाम्पल्स देख लिए।
एंड बाय द वे, अगर आपको मेलर लाइट का फुल ट्यूटोरियल चाहिए, आप कैसे पूरा अफिलिएट मार्केटिंग फनल बिल्ड कर सकते हो, तो आप आई बटन में उस वीडियो को चेक कर सकते हो जहाँ पे मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा बताया कि मेलर लाइट में अफिलिएट मार्केटिंग फनल कैसे बिल्ड करते हैं। ठीक है, तो नेक्स्ट फीचर जो ClickFunnels का था, जो कि था शॉपिंग कार्ट, ये आपको तभी काम आने वाले अगर आप खुद के प्रोडक्ट्स या फिर सर्विसेज सेल कर रहे हो। तो मान लो अगर आप ई कॉमर्स कर रहे हो, ड्रॉप शिपिंग कर रहे हो, या फिर अगर आप खुद के कोर्सेज सेल कर रहे हो, ई बुक सेल कर रहे हो, या फिर अगर आप कोई सर्विस प्रोवाइडर हो, आपकी अगर खुद की एजेंसी है या फिर खुद की सर्विसेज सेल कर रहे हो, तब आपको ये फीचर्स काम आने वाले हैं। तो इनके जो ClickFunnels alternatives हैं वो है थ्राइव कार्ट एक हो सकता है, सैम कार्ट जो है वो आपका एक ऑल्टरनेटिव हो सकता है, इंडियन पेमेंट्स अगर आप कलेक्ट कर रहे हो तो आप इंस्टामोजो भी यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो है कार्ट फ्लोज। तो इनमें से कुछ जो है वो सेल्फ होस्टेड है, यानी कि आप उनके प्लेटफॉर्म्स पे ही सारा मैनेज कर सकते हो, पर इनमें से बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनको आपके लिए खुद की होस्टिंग लेनी पड़ेगी। फॉर एग्जांपल थ्राइव कार्ट जो है वो सेल्फ होस्टेड प्लेटफॉर्म है और कार्ट फ्लोज जो है वो इंटीग्रेट होता है आपके वू कॉमर्स के साथ, यानी कि उसके लिए आपको WordPress लगने वाला है, जिसके लिए आपको ऑब्वियसली एक होस्टिंग में इन्वेस्ट करना पड़ेगा। तो अगर आप अफिलिएट मार्केटिंग कर रहे हो, मुझे लगता नहीं आपको इन सब फीचर्स की नीड पड़ने वाली है। ये आपको तभी काम आने वाला है अगर आप खुद के प्रोडक्ट्स या फिर सर्विसेज सेल कर रहे हो। अब नेक्स्ट चीज़ जो आपको लगने वाली है वो है ऑटो रिस्पॉन्डर या फिर एक ईमेल मार्केटिंग software. तो उसमें आप मेलचिम्प यूज़ कर सकते हो जो कि एक फ्री सर्विस है, या फिर आप एक्टिव कैंपेन यूज़ कर सकते हो, गेट रिस्पॉन्स यूज़ कर सकते हो, या फिर आप मेलर लाइट यूज़ कर सकते हो। ये सारे आप अपने ऑटो रिस्पॉन्डर के लिए यूज़ कर सकते हो। अब इनमें से मेलचिम्प या फिर मेलर लाइट जो है उसके फ्री प्लान्स आते हैं अप टू थाउजेंड या फिर टू थाउजेंड सब्सक्राइबर्स, और एक्टिव कैंपेन या फिर गेट रिस्पॉन्स जो है उसका आपको स्टार्टिंग में फ्री ट्रायल मिलता है, पर उसके बाद आपको कुछ पैसे इसमें इन्वेस्ट करने पड़ेंगे। तो ये सारे आपके ऑटो रिस्पॉन्डर के ऑप्शंस हैं। अब नेक्स्ट जो है मेंबरशिप्स, उसके alternatives टीचेबल हो सकते हैं, थिंकिफिक हो सकता है, विशलिस्ट मेंबर जो है वो हो सकता है, और थ्राइव अप्रेंटिस हो सकता है। तो इनमें भी अगर आप देखोगे बहुत सारे सेल्फ होस्टेड हैं, यानी कि उनकी खुद की होस्टिंग है, आपके सारे कोर्सेज जो है वो उनके प्लेटफॉर्म पे ही होस्टेड रहेंगे, जैसे कि टीचेबल हो गया, या फिर बहुत सारे ऐसे हैं जिनके लिए आपको खुद की होस्टिंग लगने वाली है। तो फॉर एग्जांपल जैसे थ्राइव अप्रेंटिस है वो आप इंस्टॉल करते हो अपने WordPress पे। तो अगर आपने मेरा अभी का ClickFunnels hindi कोर्स देखा रहेगा, वो मैंने सारा का सारा थ्राइव अप्रेंटिस पे बिल्ड किया हुआ है। तो ये कुछ मेंबरशिप के alternatives हैं। अब नेक्स्ट जो लिस्ट में है वो है अफिलिएट मैनेजमेंट। अब ये पर्सनली मैंने कभी कुछ इस पर यूज़ नहीं किया और मैंने बहुत कम रिसर्च की है, क्योंकि ये जो फीचर्स हैं वो हमेशा ज़्यादातर किसी को ज़्यादा काम नहीं आते हैं। तो उसके ऑप्शंस जो है वो अफिलिएट डब्ल्यू पी, या फिर अगर आप थ्राइव कार्ट लेते हो जो कि आपका यहाँ पे शॉपिंग कार्ट में है, उसके हायर प्लान में आपको एक्चुअली अफिलिएट मैनेजमेंट सिस्टम भी पूरा मिलता है। तो ये हैं कुछ अफिलिएट मैनेजमेंट के alternatives. अब अदर फीचर्स जो हैं जैसे स्प्लिट टेस्ट हो गया, वेबिनार हो गया, होस्टिंग हो गया, इसके कुछ एग्जांपल्स हैं। आप साइटग्राउंड यूज़ कर सकते हो अपनी सारे होस्टिंग के लिए, ब्लू होस्ट यूज़ कर सकते हो, और वेबिनार्स के लिए आप वेबिनार जैम यूज़ कर सकते हो।
और जो भी आपको स्प्लिट टेस्टिंग करनी है वो आप थ्राइव ऑप्टिमाइज यूज़ कर सकते हो, जो कि आपको थ्राइव मेंबरशिप में इंक्लूडेड मिलता है। और ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर जो हैं आप इन अदर्स के लिए यूज़ कर सकते हो। तो ये पूरा हो गया ClickFunnels के जो आपको फीचर्स मिलते हैं और ये सारे उसके alternatives हो गए। तो डिपेंडिंग ऑन आपको क्या क्या फीचर्स चाहिए, आप लैंडिंग पेज में से एक सेलेक्ट कर सकते हो, आप शॉपिंग कार्ट में से एक सेलेक्ट कर सकते हो, आपके ईमेल्स जो है आप इसमें से एक सेलेक्ट कर सकते हो, आपके मेंबरशिप जो है इनमें से आप सेलेक्ट कर सकते हो। ऐसे जो भी आपको चाहिए, यहाँ से एक, यहाँ से एक, यहाँ से एक, यहाँ से एक, आप खुद का पूरा फनल स्टैक बिल्ड कर सकते हो। तो जैसे कि मैंने कहा, अगर आपको affiliate marketing करना है, आपको इन सब की नीड शायद लगने ही नहीं वाली है, तो आपको बस एक लैंडिंग पेज software लगने वाला है, एक ईमेल ऑटो रिस्पॉन्डर लगने वाला है और आप शायद आपको एक होस्टिंग लग सकती है। तो आप ऐसे करके जो जो आपकी नीड है, जो जो आपको फीचर्स चाहिए, अपने हिसाब से प्लगइन सेलेक्ट करके खुद के सारे funnels बिल्ड कर सकते हो। तो ये सारे जो हैं ClickFunnels के हर फीचर्स के लिए कुछ कुछ alternatives हैं। अब मार्केट में सिर्फ यही ऑप्शंस नहीं है, ऐसे हज़ारों लाखों ऑप्शंस हैं। तो depending on your specific need आप अपने हिसाब से बहुत सारे सॉफ्टवेयर में से कुछ सिलेक्ट कर सकते हो। तो अब हमने समझ लिया कि funnels बिल्ड करने के लिए हमारे पास क्या-क्या alternatives हैं। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर आप एकदम बिगनर हो, आपके पास कोई बजट नहीं है, आपको लिटरली जीरो रुपीज़ में अपना पूरा फनल बिल्ड करना है, तो आप उसको कैसे कर सकते हो। तो एकदम बिगनिंग में आपको अगर फ्री सॉल्यूशंस चाहिए तो आपको फीचर्स के साथ थोड़ा शायद कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है। तो क्योंकि आप फ्री में सब कर रहे हो तो आपको जो भी मिल रहा है आपको उसमें से काम चलाना पड़ेगा। तो लैंडिंग पेज बिल्ड करने के लिए आप एलिमेंटर का फ्री प्लगइन यूज़ कर सकते हो, WordPress पे उनका एक फ्री ऑप्शन भी अवेलेबल रहता है। नेक्स्ट आप डीवी प्लगइन यूज़ कर सकते हो। अब डीवी प्लगइन जो है वो एक्चुअली फ्री नहीं है, पर अगर आप होस्टिंग मेरी affiliate लिंक के थ्रू लेते हो तो मैं डीवी थीम्स एंड प्लगइन्स का लाइफ लॉन्ग एक्सेस आपको दे सकता हूँ, तो आप वो यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट आप मेलर लाइट यूज़ कर सकते हो, जिसका मैंने एक proper A to Z tutorial बनाया हुआ है मेरे चैनल पे, आप चाहो तो उसको देख सकते हो। तो फ्री में लैंडिंग पेजेस बनाने के लिए आपके पास ये तीन ऑप्शंस हैं। अब नेक्स्ट जो है वो है शॉपिंग कार्ट। तो उसमें जो आप यूज़ कर सकते हो वो है इंस्टा मोजो। अब इसमें आपको जो सारे एडवांस फीचर्स हैं, upsells, down sells, OTOs, order bumps, ये सारे तो नहीं मिलने वाले हैं, पर अगर आपके पास कोई बजट नहीं है, आपको लिटरली फ्री में स्टार्ट करना है, तो ये बहुत ही अच्छा सोल्यूशन है स्टार्ट करने के लिए। अब नेक्स्ट जो है ऑटो रिस्पॉन्डर, इसमें आप मेलचिम्प यूज़ कर सकते हो या फिर आप मेलर लाइट यूज़ कर सकते हो। इनके बिगनर्स के लिए स्टार्टिंग में फ्री प्लान्स हैं और जैसे ही आपका अगर बिजनेस बढ़ता है तो आप इनके पेड प्लान्स में अपग्रेड कर सकते हो। तो ये हो गए ऑटो रिस्पॉन्डर के फ्री ऑप्शंस। अब नेक्स्ट जो है मेंबरशिप्स में, जहाँ पे अगर आपको अपने कोर्सेज होस्ट करने हैं तो उसके लिए आप टीचेबल यूज़ कर सकते हो। अब टीचेबल के बहुत सारे पेड प्लान्स तो हैं, बट उनकी खास बात यह है कि उनका एक फ्री प्लान भी है और उनके आप फ्री प्लान पे ही आप अनलिमिटेड कोर्सेज, अनलिमिटेड लेसन्स वहाँ पे होस्ट कर सकते हो। तो अगर आप एकदम बिगनर हो, आपके पास कोई बजट नहीं है, तो आप अपने कोर्सेज के लिए टीचेबल यूज़ कर सकते हो। अब नेक्स्ट जो है होस्टिंग, उसके लिए आप गूगल साइट्स यूज़ कर सकते हो। अब गूगल साइट्स जो है वो एक प्रॉपर होस्टिंग कंपनी नहीं है, पर अगर आपको एकदम बेसिक सी वेबसाइट चाहिए, एक होम पेज हो गया, अबाउट पेज हो गया, कॉन्टैक्ट अस पेज हो गया, और आपको उन पेजेस पे अगर आपके अपने पेमेंट बटन इंटीग्रेट करने हैं जो कि इंस्टामोजो के हैं, और आपको उनको अपने ऑटो रिस्पॉन्डर के साथ इंटीग्रेट करना है, तो ये आप सारी चीज़ें अपने गूगल साइट्स पे कर सकते हो।
बेस्ट चीज़ ये है, ये एकदम फ्री है और आपको इसको सीखने के लिए भी ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं करना पड़ेगा, इसको यूज़ करना बहुत ही ज़्यादा ईजी है। तो ये सारे ऑप्शन है अगर आप एकदम बिगनर हो, एकदम जीरो बजट से आप स्टार्ट कर रहे हो तो। तो अगर आप affiliate marketing कर रहे हो, आपने मेरे पहले वाले वीडियो में इस फनल को देखा रहेगा जो कि affiliate marketing funnel है। तो इसमें जो आपका स्क्वीज पेज है और जो ब्रिज पेज है उसको आप बिल्ड करने के लिए एलिमेंटर जो है या फिर डीवी प्लगइन जो है या फिर मेलरलाइट जो है, इन सबको यूज़ कर सकते हो जो कि एकदम फ्री है। और आप अपने ईमेल सेंड करने के लिए जो आपके ईमेल और ऑटो रिस्पॉन्डर्स है उसके लिए आप मेलचिम्प या फिर मेलरलाइट यूज़ कर सकते हो। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आपके पास अगर थोड़ा सा बजट है तो आपको क्या क्या यूज़ करना चाहिए और मैं पर्सनली क्या यूज़ करता हूँ। तो मैं अपने सारे लैंडिंग पेज बिल्ड करने के लिए थ्राइव आर्किटेक्ट यूज़ करता हूँ। और अगर आपको शॉपिंग कार्ट चाहिए और मैं अज्यूम कर रहा हूँ आपको पूरा प्रॉपर फनल बिल्ड करना है, up sells, down sells, order bumps जो है उसके साथ, तो सबसे बेस्ट उसमें जो है आप थ्राइव कार्ट यूज़ कर सकते हो जो कि एक सेल्फ होस्टेड प्लेटफॉर्म है। और अगर आपको अपने WordPress पे कुछ चाहिए तो आप कार्ट फ्लोस यूज़ कर सकते हो। अब कार्ट फ्लोस अगर आप यूज़ कर रहे हो, आपको अपने वेबसाइट पे वू कॉमर्स पूरा इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो अगर आपके कोर्सेज या फिर डिजिटल प्रोडक्ट्स हैं तो आपके लिए थ्राइव कार्ट बेटर रहेगा। या फिर अगर आपको ई कॉमर्स करना है और स्पेसिफिकली इंडिया में ई कॉमर्स करना है तो उसके लिए आपका कार्ट फ्लोस बेस्ट रहेगा क्योंकि वो वू कॉमर्स के साथ प्रॉपरली इंटीग्रेट होता है। अब नेक्स्ट जो है ऑटो रिस्पॉन्डर, इसमें मैं मेलर लाइट यूज़ करता हूँ। तो इसमें आपके इनिशियली थाउजेंड सब्सक्राइबर्स जो हैं वो आपको फ्री में मिलते हैं। पर अगर आज की डेट में अगर आप देखें मेरे जो है थाउजेंड सब्सक्राइबर्स क्रॉस हो चुके हैं, तो मैं इनका पर मंथ फिफ्टीन डॉलर्स वाला प्लान यूज़ करता हूँ। अब नेक्स्ट जो है मेंबरशिप्स का, जहाँ पे आप अपने सारे कोर्सेज होस्ट कर सकते हो, उसके लिए आप थ्राइव अप्रेंटिस यूज़ कर सकते हो। तो मेरे जो भी सारे कोर्सेस हैं, आपने ClickFunnels hindi कोर्स देखा रहेगा मेरा, वो मैं अपना थ्राइव अप्रेंटिस पे अपलोड करता हूँ। और अगर आप होस्टिंग देखो तो मैं साइट ग्राउंड की होस्टिंग यूज़ करता हूँ। तो अगर आप अपने बिजनेस में सीरियस हैं और आप कुछ बजट इन्वेस्ट करने को रेडी हो तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा ये पूरा स्टैक यूज करने को। And again depending on your specific needs, आपके लिए शायद ये पूरे software का जो बंडल है वो शायद बेस्ट नहीं हो सकता है। तो अगर आपको अपने बिजनेस के फनल के लिए कुछ पर्सनल रिकमेंडेशन चाहिए, आप मेरे को कमेंट्स में पूछिए and depending on your needs मैं आपको प्रॉपर रिकमेंडेशन दूंगा। तो अगर आप ये पूरा स्टैक यूज करते हो तो आपका जो affiliate marketing funnel है उसके ईमेल्स के लिए आप मेलर लाइट यूज कर सकते हो और आपके जो स्क्वीज पेज और जो ब्रिज पेज है उसको बिल्ड करने के लिए आप थ्राइव आर्किटेक्ट यूज कर सकते हो। तो ये थे सारे ClickFunnels के फीचर्स और उनके alternatives क्या हैं। तो डिपेंडिंग ऑन आपकी नीड क्या है, आपको उस हिसाब से अपने funnels के लिए टूल सिलेक्ट करने हैं। ऐसे ही किसी ने भी कह दिया कि यार ClickFunnels ले लो, बहुत अच्छा software है, आपको वो सुन के ClickFunnels नहीं लेने का है, क्योंकि मोस्टली क्या होता है, लोग अफिलिएट कमीशंस के लिए लोगों को ClickFunnels चिपका देते हैं और वो सोचते भी नहीं है कि एक्चुअली क्या उसके लिए वो हेल्पफुल है या नहीं। तो आप डिसाइड करो आपको क्या क्या फीचर्स की नीड है, क्या क्या चाहिए। अगर आपके लिए ClickFunnels सेंस बनता है तो आप डेफिनेटली उसको लीजिए। ClickFunnels एक बहुत ही अच्छा software है। पर अगर आपको चाहिए ही नहीं ClickFunnels के जो फीचर्स हैं, आपको खुद के प्रोडक्ट सेल ही नहीं करने हैं, तो मुझे मतलब नहीं लगता ClickFunnels में इतने पैसे इन्वेस्ट करने के लिए।
अब इस वीडियो में मैंने जो भी टूल्स की बात की है उनके प्राइसिंग के लिए मैंने अपने वेबसाइट पर एक प्रॉपर पेज बनाया हुआ है, तो आप उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो। तो अगर फ्यूचर में उसकी प्राइसिंग चेंज होती है या फिर कुछ उनके फीचर्स ऐड होते हैं तो मैं उन सबको अपने उस पेज पे अपडेट कर दूंगा। तो अगर आपको फुल अपडेटेड प्राइसिंग चाहिए तो आप मेरे वेबसाइट की लिंक डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हो। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी, आपको कुछ नॉलेज मिला होगा इस वीडियो में से। अगर आपको इन टूल्स का एक डिटेल्ड वॉक थ्रू चाहिए या फिर अगर आपको एक वीडियो चाहिए कि मैं अपने सारे फनल्स कैसे बनाता हूँ, तो आप मेरे को कमेंट्स में लिख के बताइए। मैं ट्राई करूंगा उन टॉपिक्स पे एक सेपरेट वीडियोस बनाने की। और ये जो वीडियो था वो एनीवेज ClickFunnels के alternatives का फर्स्ट पार्ट है। मैं डेफिनेटली बहुत सारे वीडियोस बनाने वाला हूँ जिसमें मैं एक्सप्लेन करूंगा कि आप ClickFunnels के alternatives के लिए क्या-क्या यूज कर सकते हो। तो हर एक इंडिविजुअल प्रोडक्ट का, हर एक इंडिविजुअल software का मैं डिटेल पूरा वीडियो बनाने का प्लान कर रहा हूँ। तो अगर आपको इस टाइप की और वीडियोस देखनी है तो आप मेक श्योर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दो। कोई भी डाउट है अगर आपको, आप मेरे कमेंट्स में पूछिए, मैं आपको डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चलिए मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।